दोस्तों किसी भी सामने वाले देश के लिए सब्मरीन, समंदर में तैरता सिकारी से कम नहीं है और यह सब्मरीन किसी भी देश के समुद्री सिमाओं को हिपाज़ा तरकने के लिए बेहत्ती जरूरी सामान बन जाता है यही वज़ा है कि सब्मरीन को समंदर का महराजा भी का जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं आज के दिन दुनिया का सबसे बड़ा सब्मरीन कोन सा देश के पास है असल में बेलगा रूट सब्मलीन को स्पेसाल मिशन के लिए रखा गया है क्योंकि इसमें लगे इंटर कंटिनेटल, बालास्टिक मिसाइल, न्यू यर्क और वासिंग्टन जिसे बड़े सहरों को पल भर में तभा करने का दम रखता है अगर इस न्यूकलियर सब्मलीन को चार ओर से घेल लिया जाए तो इसमें लगे 65 फिट लंबा और सौटन वजनी पोसाइडन न्यूकलियर टर्पीडो को आक्टिव कर देते ही जिससे बहती खतरनाक रेडियो आक्टिव सुनामी आसपास के इलाकाओं को तबहा करके लग देगी अगर इस सुनामी से किसी भी तरह बच भी गए तो लेकिन रेडियाशन से बचना लगबग असंबभ होगा